रुपानी कांगली और गौरफ खना स्कारर शोव अनुपमा में आए दिन ट्विस्ट पर ट्विस्ट देखने को मिल रहे हैं लेकिन अनुपमा का करन्ट ट्रेक दर्शकों के जरा भी पल्ले नहीं पड़ रहा क्योंकि जहां एक तरफ अनुपमा अमेरिका की उडान छोड़ कर लौट आई है तो वहीं मालती देवी ने भी अनुपमा को इस कदम के लिए सब के सामने जोरदा तामाचा मारा अनुपमा मा की ममता का हवाला देकर मालती देवी को समझाने की कोशिश तो करती है लेकिन गौरव खन्ना के अनुपमा में आने वाले ट्विस्ट यहीं खट नहीं होगे शो में अब जोहां एक तरफ मालती देवी का एक रहस से महीराज खुलेगा तो वहीं शो में और भी कई जोरदार ट्विस्ट आएंगे अब क्या है ये तीन ट्विस्ट एक एक करके आपको बताते हैं पहला ट्विस्ट अनुपमा उन्हें चुप रहने को कहती है क्योंकि मालती देवी उसकी गुरुमा है लेकिन अनुपमा के लिए पुजेसिव वन्राच और अनुपमा मिलकर अब मालती देवी की अतीस से जुड़े कुछ ऐसे राज का पता लगाएंगे जिससे की अनुपमा के सामने उसकी गुरुमा का असली चहरा आ सके शो में जल्दी वन्राच और अनुझ मालती देवी के बारे में जानकारी हासिल करने और उसके बरताव के पीछे की सच्चाई जानने के लिए हाथ मिलाएंगे जिससे की अनुपमा को खुद पर गिल्ट महसूस ना हो और उसकी गुरुमा का असली चहरा खुड कर सामने आ जाए कि असल में वो कितनी घिना से भरी है दूसरा ट्विस डिंपी का इस्तेमाल करेगी माल शो में जल्दी देखने को मिलेगा कि मालती देवी अनुपमा की खुशियों को बरबात करने वाली है और उसे किसी भी कीमत पर खुश नहीं रहने देगी वो अनुपमा की कमजोडि को पकड़ेगी और डिंपी को अपने इशारू पर नचाहीगी डिंपी पहले ही शापरिवार के प्रती नफरस से भरी हुई है और मालती देवी उसका इस्तेमाल अब अनुपमा के परिवार को खत्म करने के लिए करेगी मालते देवी अनुपमा के खिलाफ डिंपी का इस्तेमाल करेगी डिंपी का इस्तेमाल मालते देवी अनुपमा के खिलाफ हत्यार के रूप में करेगी डिंपी का इस्तेमाल कर वो शाह परिवार में दरार डालने का काम करेगी और तीसरा ट्विस्ट परितोष को तलाग देगी किंजल अपकमिंग ट्रेक में शा परिवार में काफी उथल पुथल देखने को मिलने वाली है वो भी तलाग से शो में नज़र आएगा कि किंजल दुविधा में नज़र आएगी क्योंकि वो शा परिवार के साथ रहना चाती है लेकिन परिटोष के साथ अपने शादी को जारी नहीं रख सकती वो जल्दी शाह परिवार से बात करेगी कि वो अब परितोष के साथ नहीं रह सकती और तलाग चाती है वहीं दूसरी तरफ बाग को इससे बहुत बड़ा जटका लगेगा क्योंकि अनुपमा के बाद वो किंजल के सबसे करीब थी और उससे प्यार करती है दूसरी तरफ किंजल अपने परिवार से प्यार करती है लेकिन वो अपने जीवन में शांती चाती है चौकादे वाली बात ये है कि डिमपल इस फैसले से बहुत खुश होगी क्योंकि वो जानती थी कि बाद ने हमेशा किंजल का समर्थन किया है और इसके ओपोजेट अब उसकी टीम कमसोध हो जाएगी लेकिन अब देखना ये है कि क्या वो बा और शांपरिवार के खातेर अपनी शादी को एक मौका देगी वलेक तरफ मालते देवी की चाल साजिशे तो दूसरे तरफ शांपरिवार की उथर पुथर का असर क्यासे अब अनुपमा संभालेगी ये देखने वाली बात है